इंग्लिश में फ्लुएंसी आने के लिए वर्ब्स एंड शुरुआत में छोटे छोटे सेंटेंसेस की प्रैक्टिस करना बेहद ही ज़रूरी है। अगर आप भी इंग्लिश में फ्लुएंसी लाना चाहते हैं तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें। अगर वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो without further ado let's get started. अपनी आखिरी रात मेरे बोरिंग भाई से बातें करके मत गुजारो। आई होप कि आपने ट्रांसलेट कर लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसकी इंग्लिश क्या होगी। Don't spend your last night talking with my boring brother. तो चलिए बढ़ते हैं अगले सेंटेंस की ओर। क्या हम व्यापार करने जा रहे हैं? आई होप कि आपने ट्रांसलेट कर लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसकी इंग्लिश क्या होगी। इसे इंग्लिश में कहेंगे are we going to do business, are we going to do business. कोई बात नहीं जब तक आप भुगतान कर सके। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि थोड़ा ट्रांसलेट करने में और टाइम मिलना चाहिए तो आप वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं इसकी इंग्लिश क्या होगी। आप सिंपली कहेंगे नो प्रॉब्लम, कोई बात नहीं, just so long as you can pay, just so long as you can pay. Pay करना यानी भुगतान करना। अली लाइन पर है, चलो बात करते हैं। ये जो सेंटेंस है वो डेली यूज़ वाला सेंटेंस है जो हम डेली टू डे लाइफ में कई बार यूज़ करते हैं। कई बार ऐसी सिचुएशंस आ जाती है जब हमें किसी को फ़ोन लगा के देना होता है, तब हम ये सेंटेंस यूज़ करते हैं, कोई लाइन पर है। तो चलिए देखते हैं इसकी इंग्लिश क्या होगी। Ali is on the line, let's talk. आप सिंपली कहेंगे Ali is on the line, let's talk. मेरा विश्वास करो तुम सही निर्णय ले रहे हो। कई बार हम कहते हैं कि किसी को कन्विंस करने के लिए इस सेंटेंस का यूज़ करते हैं, मेरा विश्वास करो। इसे इंग्लिश में कहेंगे believe me you are making the right decision, believe me you are making the right decision. के मारे जाने के बाद से ही मैं परिवार का जिम्मेदार रहा हूँ। This is quite a long sentence, but जितना बड़ा सेंटेंस रहेगा उतनी ही हमें अपॉर्चुनिटी मिलती है कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा वर्ब्स को रिकॉल कर सके, जिससे कि हमारी vocabulary and sentence formation strong होगा। तो चलिए देखते हैं इसकी इंग्लिश क्या होगी। I have been responsible for the family ever since his father was killed. Responsible, responsible यानी जिम्मेदार रहना। कह रहा है कि क्या हम में से कोई है जिसने किसी को नहीं खोया है। आई होप कि आपने ट्रांसलेट कर लिया होगा। तो चलिए देखते हैं इसकी इंग्लिश क्या होगी। Are there any of us who haven't lost someone. Lost यानी खो देना, किसी को खो देना। पता है जब हम निकले तो वह हमारे साथ आ सकते थे। यहाँ कोई थर्ड पर्सन की बात चल रही है। तो चलिए देखते हैं इसे इंग्लिश में कैसे ट्रांसलेट करेंगे। You know they could have come with us when we left. You know they could have come with us when we left. चलिए बढ़ते हैं अगले सेंटेंस की ओर। लेकिन मेरे भाई ने रहना चुना क्योंकि वह हमारे देश से बहुत प्यार करता था। तो चलिए देखते हैं इसकी इंग्लिश क्या होगी। इसे इंग्लिश में कहेंगे but my brother chose to stay because he loved our country too much. Choose, chose, chosen. As you can see, second form has been used here. You don't forget to subscribe this channel. See you in the next video.